हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबके बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. चाय की चुस्कियों के बीच आनंद जब आता है, हम जीवन के दर्शन के लिए कुछ खास दृश्य प्राप्त कर लेते हैं। ये वही कार्यक्रम है जो आपके जीवन दर्शन के दृश्यों को आपके समक्ष परिलक्षित करता हुआ आपके दिन को महाबेहतरीन बनाने का एक प्रयास करता है और ये प्रयास सफल होता है। हर दिन सफल होता है, हर पल सफल होता है। आज जीवन को ही सफल करने का उपाय, आज का दिन जीवन को ही सफल करना। मानसिक तनाव, मानसिक अवसाद, यद्यपि इस पर अलग-अलग एंगल्स के साथ हमने कई शो किए हैं, लेकिन आज एक जनरल वे में लेके चलते हैं कि मानसिक रूप से आप प्रसन्नचित्त कैसे रहें, डिप्रेशन से बाहर कैसे निकलें। आज महानगरीय सभ्यता में, महानगरों में, मेट्रो सिटीज़ में छोटे-छोटे क्लासेस में पढ़ने वाले बच्चे भी मानसिक अवसाद के शिकार हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। न्यूक्लियर फैमिलीज, सबका अपने अपने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में बिजी रहना, एक दूसरे के लिए समय ना दे पाना, वर्क प्रेशर, पर्सनल लाइफ के बिखरने का एक अननोन टेरर, आर्थिक आत्मनिर्भरता की कमी, नौकरियों में रिसेशन आदि तमाम कारण बन जाते हैं जो कि डिप्रेशन में चले जाते हैं हम आप सब। वीडियो डाला था पिछले दिनों मैंने भैयू जी महाराज के विषय में। डिप्रेशन का जो लास्ट स्टेज होता है वो सुसाइड ही होता है, आत्महत्या ही होता है। ओवर थिंकिंगनेस कारण है वही सब।
आपकी व्यस्तता से इसका संबंध होता है। आज संडे का दिन है, थोड़ा तबीयत के साथ जब सुन रहे हैं तो सुन लीजिए पूरा। बहुत सारी चीजों के साथ कनेक्टेड रहते हैं आप, बहुत सारी चीजों के साथ। तो पल भर में डिप्रेशन से बाहर निकालने का एक ब्रह्मास्त्र हम आप तक पहुंचाएंगे। ग्रहीय स्थिति के विषय में हम आप तक जानकारियां देंगे और जो सबसे गहरी चीज आपको समझना है, जीवन की कीमत समझना होगा। चलिए पंचांग बताते हैं। आज का पंचांग क्या है। ज्येष्ठ माह शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि, चंद्रमा कर्क राशि में ही, नक्षत्र छह बज के अठारह मिनट तक पुष्य, इसके बाद अश्लेषा छह बज के उन्नीस मिनट से सुबह। योग आज का व्याघात रहेगा, व्याघात। तदनुसार दिनांक 17 जून दिन रविवार। राहु काल का समय जो कि अशुभ माना जाता है, शाम चार तीस से लेकर के छः बजे तक। कोई भी नया और शुभ काम ना करें तो बेहतर है। और गुलिक काल का समय शाम तीन बजे से चार बजकर तीस मिनट तक, जो चाहें आप कर सकते हैं। कार्यों के बनने की संभावनाएं प्रबल हो जाती हैं। चलिए ग्रहों की बारी आ गई है, ग्रहों के बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन पहले बता देते हैं आज के ग्रह स्थिति के विषय में। सूर्य बुध मिथुन राशि में, राहु चंद्रमा शुक्र कर्क में, बृहस्पति तुला में, शनि धनु में, मंगल केतु मकर राशि में और सूर्योदय जो कि पुष्य नक्षत्र में हुआ है लेकिन क्षणिक रहेगा, तो शनि की महादशा में आज का दिन चलेगा। बढ़ते हैं आगे। प्रत्येक ग्रहों की स्थिति आपके पूरे दिन का निर्धारण किस प्रकार से कर देती है यह हम बताने वाले हैं। लेकिन आज आंतरिक रूप से आप सबको हम प्रसन्न करेंगे, क्योंकि आज हम आपको डिप्रेशन से बचने का एक नुस्खा देने जा रहे हैं, एक ब्रह्मास्त्र देने जा रहे हैं जो कि बेहद अनिवार्य रहेगा और ऐसे आपको डिप्रेशन से बाहर निकालेगा, छू मंतर चुटकियों में। चलिए शुरुआत करते हैं और बताते हैं सबसे पहले मेष वालों के लिए आज के दिन का हाल। आज मेष वाले जितनी मेहनत उतना फल। आज कई प्रकार के विवादों से मुक्ति का समय, शादी तय होने का समय, संपत्ति विवाद से बाहर निकलने का समय, आज लंबी यात्रा, बाहरी यात्रा आपके लिए सुखद रहेगी, आपके लिए संपन्नतादायक रहेगी। कोई पुरानी चली आ रही समस्या से भी आज मेष वालों को मुक्ति मिलेगी। एक पुराना यार आज आपके करीब आएगा और आपको हर प्रकार से लाभ पहुंचाएगा। नई नौकरी का प्रयास भी आपका सफल हो जाएगा। धन के निमित्त आपको ज्यादा श्रम नहीं करना है, धन आपके पास स्वतः चलकर आएगा। आज संतान के प्रति आपको थोड़ा अंदर से आश्वासन मिलेगा कि आपका बच्चा सही चल रहा है, सही जा रहा है। आज मेष राशि वालों के लिए अपने आप पर भरोसा करने का दिन है। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य प्रतिशत उनसठ। वृषभ राशि, घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकते हैं। छोटे मोटे मांगलिक कार्य आज हो ही जाएंगे। चल अचल संपत्ति की प्राप्ति होगी। संपत्ति विवाद से मुक्ति का समय आया है। आज कोई बहुत बिछड़ा हुआ यार आपके करीब आ सकता है। दिन बहुत खुशगवार गुजरेगा। थोड़ा स्वास्थ्य को लेकर के अटेंटिव रहेंगे तो अच्छा रहेगा। पत्नी के साथ आज विवाद न पैदा करें तो शुभ है आपके लिए। पश्चिम दिशा की यात्रा से आपके लिए आज लाभ के मार्ग प्रशस्त होंगे। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। मिथुन राशि, कोई बाहरी व्यक्ति आपकी मदद को आज आगे आएगा। बेहद खास कोई आपका अपना कुछ विशेष लाभ देगा। मिथुन के लिए अगर आज शादी के निमित्त कुछ कदम बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, तय हो सकती है शादी। रुके धन की प्राप्ति शाम चार बजकर तीस मिनट के बाद संभव है। आप तगादा करके देखिएगा, पैसा मिल जाएगा। शिक्षा क्षेत्र में आप कदम बढ़ा सकते हैं, धन लाभ आपको वहां से भी होगा, शिक्षा से भी। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत इकहत्तर। कर्क राशि, आज कोई बड़ा काम संपन्न होने जा रहा है। चंद्रमा के कारण माता के साथ विशेष सामंजस्य बनेगा। कला और मनोरंजन से जुड़े लोग और मीडिया से जुड़े लोग जो कर्क राशि के हैं आज प्रसन्न रहे।
अचल संपत्ति के विवाद से भी आज बाहर निकल आएंगे। नया वाहन ले सकते हैं, गोली काल का ध्यान रखिएगा। नए जमीन के सौदे आदि में भी इन्वॉल्व हो सकते हैं। आज एक गुड न्यूज़ है आपके लिए। पुराना कोई बहुत बिछड़ा हुआ आज आपके करीब आ जाएगा। हर प्रकार की मजबूती प्राप्त होगी। सफेद रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, किसी बहुत पुराने मित्र के संपर्क में आने से आज सिंह राशि वालों को विशेष फायदा होने जा रहा है। हर सुबह एक नई उमंग आपको दिखाई देती है और आज की उमंग आपके लिए प्राप्ति की दीवार खड़ी कर देगी। संपत्तियों के विवाद से बाहर आएंगे। खुद के स्वास्थ्य पर चला रहा खर्च कम होगा। आज अंदर से प्रसन्न रहेंगे और आज सिंह राशि वालों के लिए थोड़ा मेहनत भरा दिन कहा जा सकता है। केसरिया रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, जल्दीबाजी घातक रहेगी। सही समय पर सही निर्णय लिया जा सकता है। दोस्ती यारी में आज प्रगाढ़ता आएगी। मनमुटाव खत्म होंगे। रिश्तों के वैल्यू को आप समझ सकेंगे। वाहन से आपको विशेष लाभ मिलेगा। आज अपने व्यापार को विस्तार भी दे सकते हैं। आज कन्या राशि वालों के लिए शिक्षा में भी मन अच्छा लगने का दिन है। खुद से वाहन चलाएंगे तो थोड़ा सा आपको आज कष्ट मिल सकता है, उस पक्ष पर आपको विशेष ध्यान देना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत बासठ। तुला राशि, विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। कल का बिछड़ा यार आज वापस गले मिल सकता है। आज तुला राशि वालों के लिए किसी रिश्तेदारी में घूमने टहलने जाने का भी अवसर दिखाई देता है। आज तुला वाले बृहस्पति की कृपा अपने चेहरे पर महसूस कर सकते हैं। बड़ा प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है। बड़ी समस्या से बाहर आने में शाम का समय मददगार साबित होगा। शाम का गोचर आपके लिए बेहद खास रहेगा। आज तुला राशि वाले जितना अपने आप को स्ट्रांग बना सकते हैं आप बना लीजिएगा, दिन आपका है। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत उनहत्तर। वृश्चिक राशि, किसी पुरानी समस्या के समाधान से आज चेहरे पर खुशी का वातावरण रहेगा। घर में भी आज चहल पहल बनी रहेगी। कोई यार दोस्त मिलने आ सकता है या हो सकता है कहीं आप भी आज घूमने टहलने पार्टी में चले जाएं। वृश्चिक वालों के लिए पुराने शत्रु से मुक्ति पाने का दिन आज बेहद खास रहेगा। अगर आप कला और एक्टिंग आदि जैसे क्षेत्रों से जुड़े हैं तो कोई आज बड़ा प्रोजेक्ट भी आप प्राप्त कर सकते हैं। एक अनजाना सा डर आपको शाम को सता सकता है, जिस पर विजय प्राप्त करना आपके अपने आंतरिक फैसले पर निर्भर करेगा। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनुराशि, शिक्षा से संबंधित निर्णय आज सफल साबित होंगे। संस्थान बदलने का भी आज प्रयास कर सकते हैं आप। आज धनुराशि वालों के लिए अपने मतलब की चीजों को सिद्ध करने का दिन है। कोई बहुत करीबी दोस्त प्रसन्न होगा आपसे। धनुराशि वालों के लिए आज के दिन नई नौकरी के प्रयास आदि ज्यादा से ज्यादा करने चाहिए। शादी का मैटर आज थोड़ा सा आपके लिए ठीक नहीं है। शादी के मैटर पर मामला गड़बड़ हो सकता है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत चौसठ। मकर राशि, व्यापार आज उन्नति देगा, बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। किसी दोस्त के साथ घूमने टहलने का भी कार्यक्रम बना सकते हैं। मकर राशि वाले उत्तर दिशा से आज शुभ संदेश आपको प्राप्त होगा। अज्ञात आशंकाएं परेशान कर सकती हैं, लेकिन आंतरिक मजबूती आपको बहुत मजबूत कर सकता है। मकर राशि वालों के लिए अपना व्यापार रंग लाएगा। बैंगनी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि हो गई। कुंभ राशि, बड़बोलापन आपके लिए घातक रहेगा। आपसे लोगों की ज्यादा से ज्यादा उम्मीदें लोगों की निगाह में आपको आज परेशान कर सकता है। जितना हो सके अपने आप को आप आज फ्रंट पे रखें और मेहनत से ना भागें। आज लड़ाई झगड़े से अपने आप को बचा के रखिएगा। कोई बहुत पुरानी समस्या आज फ्रंट पे आ सकती है। थोड़े से जूझते नजर आएंगे। जितना हो अपने आप पर भरोसा रखें, अपनी वाणी पर संयम रखें।
बढ़ चढ़ करके आध्यात्मिक रूप से अपने आप को मजबूत बनाएं। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। आपके भविष्य फल से ज्यादा सलाहें हैं आज, सलाहों पर अमल करिएगा। अंतिम राशि मीन। कोई मित्र बहुत पुराना आज बेहद करीब आकर के आपको किसी बड़ी समस्या से बाहर निकालेगा। शादी आज तय हो सकती है मीन राशि वालों की। पश्चिम दिशा से शुभ संदेश आपको प्राप्त हो सकता है। आज मां के स्वास्थ्य पे थोड़ा सा खर्च बढ़ सकता है। पिता के साथ मनमुटाव समाप्त होगा। आज पत्नी रूठ सकती है, फ्लेक्सिबल रहिएगा मीन राशि वाले। <laughs> व्यापार में आज अच्छा करेंगे। आज प्रेम बना के रखिएगा। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत सड़सठ। राशियों का हाल था आज डिप्रेशन से बाहर निकालने वाला एक नुस्खा आप तक पहुंचाएंगे हम कि कैसे आपको डिप्रेशन से बाहर निकालने में हमारा खास प्रयोग, जिसको हम ब्रह्मास्त्र कहते हैं, एक काम करेगा। थोड़ी सी आंखों में इचिंग हो रही थी। चलिए पहले आज के भाग्याक्षर से आपका परिचय कराते हैं, आइए जानते हैं। मेष जा वृषभ रा, मिथुन धा अक्षर, कर्क छोटा ऊ, सिंह सा अक्षर, कन्या ता, तुला या अक्षर, वृश्चिक धा, धनु खा अक्षर, मकर भा, कुंभ फा अक्षर और मीन घा। घबराना मत, ये आपके अपने खास शुभ भाग्याक्षर हैं। 24 घंटे के लिए इन्हें अपने पास एक सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पॉकेट में रख लेना है और फिर देखिएगा इसका आनंद कितना आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के Success Key की तरफ। एक तुलसी की पत्ती पर शक्कर रखकर और फिर उसे ग्रहण कर लीजिएगा और फिर घर से अपने प्रस्थान करिएगा। यही छोटा सा प्रयोग आपके लिए आज के दिन को कुंजी की तरह सफल कर देगा। मतलब ताला की कुंजी, मान लीजिए भाग्य में ताला लगा हो तो खुलनी तो कुंजी से है, की से है, तो Success Key नाम देखिए, नाम की सार्थकता सिद्ध करना हर किसी के वश में नहीं है, भाग्यशालियों को मिलता है। चलिए बढ़ेंगे आगे, बताते हैं आज के ब्रह्मास्त्र के बारे में, डिप्रेशन से कैसे बचा जाए।
नोट कर लीजिएगा आपकी स्क्रीन पर, डिप्रेशन से बाहर निकालने वाला ब्रह्मास्त्र। तीन काली मिर्च लेकर सिलबट्टे पर पीस लीजिए, मात्र तीन दाना में लेना है। सात बूंद तेल टपका दीजिए। अनामिका अंगुली से तीन बार दक्षिणावर्त चलाइए और दोनों कान के पास इसी अंगुली से ही लगा लीजिए, दोनों कान के आसपास कहीं पर भी। मात्र इतना करने का आनंद आपको बहुत जल्दी दिखाई देगा। ये प्रयोग कभी भी किया जा सकता है, आज करें, कल करें, परसों करें, चाहे जब कर सकते हैं। बस नॉनवेज ना खाए हो और पत्थर निकाल करके ही इस प्रयोग को करने का आनंद आएगा। फिलहाल के लिए अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अनुमति दीजिएगा। अभी अहमदाबाद के अपॉइंटमेंट वेटिंग पे नाम लिखे जा रहे हैं। कल आप लोगों की हम कमेंट्स पढ़ रहे थे तो आप लोग को लग रहा कि फुल हुआ है। फुल हो जाने के बाद भी आप लोग वेटिंग पर नाम लिखवा दिया करिएगा। फिलहाल के लिए अनुमति चाहेंगे हम। खुश रहिए, प्रसन्न रहिएगा और अभी आप हमसे मिल सकते हैं दिनांक इक्कीस तारीख तक लगातार गाजियाबाद में। नमस्कार, हैव ए नाइस डे. हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।